किरहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राश्यों का हाल मित्रोव सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचरधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यह राशीफले 10 जनवरी 2024 बुद्वार का दिन है पोश महा के कृष्ण पक्ष की चतूर दशीत ही है मूल नामक नक्षत्र होगा तथा धनुराशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात कर तो उत्तर दिशा में रहेंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो धनिया खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं हारा धनिया, सूखा धनिया या फिर धने की डाल राहुकाल जो की दोपहर बैरा बजे से शुरू हो करके एक बज के तीस मेट तक रहेगा, इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए, हलाकि राहुकाल का निर्ने, आप अपने क्षेतर के पंचांग अथवा केलेंडर कर सकते हैं, क्योंकि राहुकाल कई चेतरों में माना जाता है, और कई चेतरों में नहीं भी माना जाता है, दैनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें, तो ग्रहों के राजा सूरी देव, जो की धनु राशी में, वहीं चंद्रमा भी धनु राशी में, मंगल ग्रह धनु राश व्रशाप करक कन्या व्रश्चिक एवं मकर ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है कारिक्षित्र में इनको उन्नति और प्रगति के उत्तम आउसर प्राप्त हो सकते हैं इसके अलावा इनके द्वारा जो भी काम किया जाएगा उसमें आगे चल करके इनक से पहला शुब महुर्त सुबह 6 बजे से लेके 7,50 बजे तक लाब का चोग्डिया रहेगा और सब सबाद सब five साड़े साथ से ले करके जो परगतव चुबह का चोग्डिया रहेगा और को ही फाइदा प्राप्त होगा अब हम आपको मेस से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चल के हुए अटके हुए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विडियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मां दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका प्रत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शांती और मांसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इसलिए फालतू की गतिविदियों से अपना ध् निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वातावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वार्तालाब से अपनी किसी समस् शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशीगी मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय व परिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करें और अपनी वस्तूओं को समाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाल में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई अर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संकीनता परिवार के लोगों के लिए आईची खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समाज से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिसकारण आपको मान सम्मान व य व्याप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिय उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में भगर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मिठी वस्तु खा कर निकलते हैं आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक आठ होगा भगिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते ह तुलाराशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फाइदेबन साबित होगा निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन्न हो सकता है काम की अधिक्ता की वजह से स्वाभाव में चर्चडापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराब कर सकता है अपने स्वाभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा क अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना अपके जीवन को कुछ सकारात्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासि तथा आदग्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिषानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थि गर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक नो होगा भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनितिक कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगात कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करें कोई आपकी गतिविधियों का नाजाइस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुंचा सकता है बच्चों की गतिविधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको न अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपुन मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबि करेंगे इस्थाई संपति भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन्न हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कुछ कारिय भी संपन्न करेंगे और स आले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविधा संबध्य कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंध और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई स आपको बताएं हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे आपको और आपके पू